नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। बात करेंगे आज 2021 में किसने कितनी बाजी मारी, किसने किसके कितने बैग भरे और कितने लोगों को करोड़पति बनाया। चलिए कुछ ऐसे कॉइन्स आपके सामने रखता हूं जिन्होंने बहुत अच्छा रिटर्न दिया और सबका चहेता, सबका चर्चा में रहने वाला, उस कॉइन की भी बात करेंगे। थोड़ा सा सीक्रेट है, बताएंगे, बट थोड़ा सा <laughs> तसल्ली रखिए। बाकी बाकी जापान से आपके लिए गुड न्यूज है कि साहब वहां पर भी Crypto में बहुत कुछ अच्छा हो रहा है और थोड़ी सी एक अपडेट है गारी टोकन के लिए, ठीक है। चलिए वन बाय वन कवर करते हैं। पहले लेते हैं हम अपनी वो लिस्ट 2021 ही जो बहुत ही अच्छा रिटर्न टोकन्स देके गए। अब इस साल तो किसी ने कुछ नहीं दिया, जैसा था वैसा ही है, बाकी और कम हो गया क्योंकि जो 2021 में हाइप बनी वो कहीं ना कहीं 2022 में आके फीकी पड़ गई और कुल मिला के अब 2022 चला ही गया। देखते हैं 2023 कैसा रहता है। कुल मिला के यहाँ से थोड़ी सी पॉजिटिविटी देखिए आने चाहिए। मेरा मकसद जो है वो ये है कि देखिए आपको 2021 में अच्छा खासा रिटर्न मिला। क्यों मिला? क्योंकि cryptocurrency को एक्सेप्ट किया जा रहा है। देखिए वीडियो इंपॉर्टेंट है, लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए यार। दूसरे वाले चैनल पे भी कर दिया करो यार, वो भी अपना ही चैनल है, किसी दूसरे का नहीं है। अर्नविद रोहिताश चैनल, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको भी कर लीजिए, क्योंकि कुछ ना कुछ आपको हटके मैं टॉपिक्स देता रहूंगा। अब लेते हैं हम उन टोकन्स की लिस्ट जो 2021 में आपको करोड़पति बना के गए, कुछ लखपति बना के गए, कुछ एक का दो करके गए। कुल मिला के आपको कुछ देखेगा और कुछ ऐसे भी थे जो लिया और उसके बाद लेके ही चले गए, दोबारा लौट के नहीं आए। चलिए आपको बताता हूं। पहला टोकन था अपना शिबा इनु, जो सबकी चर्चा में रहता है। अगर उसकी बात ना करो तो लोग गुस्सा हो जाते हैं, अगर उसको नेगेटिव बोल दो तो भी बहुत से लोगों को जो है परेशानी हो जाती है। लेकिन भाई देखिए, समय हमेशा एक जैसा नहीं रहता, बदलता रहता है। तो वो चीजें देखिए आपको थोड़ी सी समझनी पड़ेंगी। अब शिबा इनु ने जो रिटर्न दिया वो था 2,70,000% का। तो भाई साहब यही तो एक टोकन ऐसा था जिसने Crypto market को ये सीधा बूम कर दिया। लोग जो नहीं भी जानते थे ना वो भी Crypto के बारे में जान गए कि अरे वहां तो रातों रात करोड़पति बन जाते। और वो कौन सा टोकन था? वो था शिबा इनु। cryptocurrency कोई शिबा इनु से नहीं चल रहा है, लेकिन क्या था वो कहते हैं कि अलग से यूनिक पहचान, वो किसने दी? शिबा इनु ने, क्योंकि उसका रिटर्न ही 2,70,000% का था। तो इस रिटर्न ने जो है अच्छे लोगों को करोड़पति बना दिया, थोड़ा कम पूंजी वालों को करोड़पति बना दिया। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं मार्केट में चर्चा हुई और cryptocurrency को एक अलग से नया आयाम मिला। तो ये था साहब पहला टोकन। दूसरा था गाला, जिसने 39,000% का रिटर्न दिया। तो देखिए आज की डेट में आप कंपैरिजन मत कीजिए, ना शिबा इनु का और ना ही ये और जो टोकन बता रहा हूं उनका। 2022 पूरा का पूरा एक तरह से अगर देखा जाए तो फ्लॉप साल कहेंगे हम इसको। भाई शुरुआत के 2-3 महीने अगर आप छोड़ दो तो उसके बाद जो भी 8-9 महीने आपके 10 महीने बचते हैं वो आपके फ्लॉप थे 2022 के, लेकिन शुरुआत के 2-3 महीने ठीक ठाक थे।
एक्सी इन्फिनिटी यानी कि ए एक्स एक्स अठारह हजार पांच सौ परसेंट का रिटर्न, ओ एम आई बारह हजार सात सौ परसेंट का रिटर्न, सैंड बॉक्स बारह हजार पांच सौ परसेंट और सबका माई बाप जो कहते हैं कि अच्छा खासा दे के और लेके चला गया लूना, इसे तो शायद कोई भूलेगा नहीं। लूना इसने अच्छा खासा रिटर्न दिया, लगभग 9700% का रिटर्न दिया और इतना ही ये ले भी गया। तो मैं वही मैंने कहा ना कि जो दिया भी और लिया भी, तो वो उनमें से ये लूना था जिसने 9700% का रिटर्न दिया, लेकिन भाई साहब आपकी जेब से लेके भी चला गया। polygon matic ये भी 9700% का रिटर्न दे चुका है। सोल ये भी 8700% का रिटर्न दे चुका है, लेकिन एफटीएक्स की वजह से एफटीएक्स की वजह से इसकी हालत थोड़ी सी पतली हो गई। कहीं ना कहीं Solana को जो है एफटीएक्स ने बदनाम कर दिया, या लेकिन Solana की इसमें अपनी गलती नहीं है, वो कहते हैं ये दूसरे के चक्कर में मारा गया। FTX and Alameda research, KDA यानी कडेना इक्यासी सौ परसेंट का रिटर्न था और फैंटम यानी एफटीएम लगभग छिहत्तर सौ परसेंट का रिटर्न था। अब यहां अगर मैं आपको एक पॉजिटिव बात कहूं तो यह है कि क्या किसी भी बैंक में अगर आपने कोई पैसा रखा है तो क्या इतना परसेंट उस पर रिटर्न मिला है? अगर मुझसे पूछो तो नहीं मिल सकता, किसी भी कीमत पे नहीं मिल सकता। तो आप ये कहो कि cryptocurrency में पॉजिटिव नहीं है, है, लेकिन क्या है जो हमने पीछे वीडियो में कहा कि अभी थोड़े से दिन खराब चल रहे हैं, अभी थोड़ा सा नेगेटिव बोलने वालों के दिन चल रहे हैं। तो ये कुछ परफॉर्मेंस ऐसी थी जो 2021 में सबने देखी और बहुतों को इसमें प्रॉफिट भी हुआ। लेकिन जो लोग लेट एंट्री किए या जो कहते आप जो 2022 में जिन्होंने एंट्री की है, हाँ उनके लिए खराब हो सकता है, क्योंकि उन्होंने जैसे ही एंट्री की वैसे ही देखिए उल्टा हो गया सब कुछ, यानी वो कहता है सर मुड़ाते ही ओले पड़ना, तो उनके लिए वो हो गया जो 2022 में आए। लेकिन जो लोग पहले से थे तो 2021 में बहुत से लोग कहते हैं ना करोड़पति बन गए, और वो सिर्फ एक कॉइन ऐसा था जिसने Crypto Market को एक अलग पहचान थी और वो था शिबा इनु। अब यहां मैं करूंगा आपकी जापान की बात। जापान ने देखिए एक बहुत अच्छा निर्णय लिया। वो कहते हैं पहले बहुत से देशों ने पाबंदियां लगाई, कई देश ऐसे थे, लेकिन वो पाबंदियां फिर उन्होंने हटा के फिर से Crypto को अपनाया। तो जापान में भी कुछ ऐसा ही हुआ। जापान ने क्या करता कि जो स्टेबल कॉइन थे उसने cryptocurrency में बैन नहीं लगाया था, लेकिन जो स्टेबल कॉइन थे जैसे यूएसडीटी था, यूएसडीसी था, इस पे उन्होंने वहां बैन लगा रखा था कि भाई ये यहां इस्तेमाल नहीं होंगे, इसको आप यूज नहीं करेंगे। लेकिन अब cryptocurrency में जापान ने इनको भी एक तरह से फ्री कर दिया है, इनसे बैन उठा लिया है। आप जैसे नॉर्मली और Crypto को यूज करते हैं वैसे ही आप यूएसडीटी और यूएसडीसी को भी वहां यूज कर सकते हैं। और जापान में लगभग 31 Crypto एक्सचेंज ऐसे हैं जो वहां एक तरह से रजिस्टर्ड हैं।
तो एक तरह देखा जाए तो भाई 31 Crypto एक्सचेंज में इन दोनों टोकन्स का भी अब यूज हो सकेगा, यानी यूएसडीटी और यूएसडीसी का। तो ये क्या है? अडॉप्शन, इसको कहते हैं अडॉप्शन। कि आप ये कहो कि Crypto बैन हो जाएगा, Crypto खत्म हो जाएगा, कैसे हो जाएगा भाई? जो देश पहले बैन कर रहे थे अब वो हटा के और दोबारा से उसको अपना रहे हैं। मैंने एक सुबह वीडियो दिया था, जिसने नहीं देखा देख सकता है सुबह वाला वीडियो। मैंने उसमें कहा था अफ्रीकन देश से सीखिए। अफ्रीका के ऐसे 9 देश हैं जो ना स्मार्टफोन चाहिए ना उनको क्या कहते हैं आपका इंटरनेट चाहिए, वो टेक्स्ट मैसेज से ही bitcoin का लेन देन कर रहे हैं। बताइए क्या बढ़िया टेक्नोलॉजी निकाली। तो ये क्या है? अडॉप्शन। तो cryptocurrency भाई मेरे कहीं नहीं जाने वाला। जो लोग ये सोचते हैं कि खत्म हो जाएगा, बैन हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। ये क्या है? केवल एक थोड़ा सा समय खराब चल रहा है, इतनी सी बात है और इससे ज्यादा कुछ नहीं है। तो आप थोड़ा पॉजिटिव रहिए, बाकी थोड़ा वक्त लगेगा, सब कुछ ठीक होगा। अब एक छोटी सी अपडेट यहां मैं देना चाहूंगा। कुछ लोग कह रहे हैं सर गाड़ी का टोकन बहुत ज्यादा, गाड़ी टोकन बहुत पंप कर रहा है। ज्यादा चक्कर में नहीं फंसना। ये गाड़ी केवल सलमान खान के वो कहते हैं हाइप बना के आया था, सलमान खान ने इसका प्रमोशन किया था, सलमान खान को तो पैसे मिल गए, सलमान खान दूर हो गया, सलमान खान का ऐसे कोई लेना देना भी नहीं है भाई, उसको तो वो तो भाई एक्टर है, उसको प्रमोशन के लिए पैसे मिले, उसने प्रमोशन कर दिया। इन्वेस्ट करना ना करना तो आपकी मर्जी थी। अब वहीं एक ट्रांजैक्शन ने इस गाड़ी की चिंगारी बुझा दी। केवल एक हुबी ग्लोबल पर इसका ट्रांजैक्शन हुआ, उसने पूरा इसका मट्टी में मिला दिया रेट ले जाके। तो अभी क्या हुआ है, अभी क्या हुआ है, इन्होंने अपना स्टेकिंग का वो एक तरह से अनाउंस किया है कि भाई स्टेकिंग आप कर सकते हैं, और उसमें जो है लगभग 3.3 मिलियन इन्होंने गारी टोकन्स को स्टेक भी किया है, और वहां पर जो है 10% एपीवाई मिलेगा, यानी कि स्टेकिंग रिवार्ड मिलेगा। तो केवल इस न्यूज की वजह से थोड़ा सा इसमें पंप आ गया है। बाकी ये कहो कि गाड़ी में और कोई खास चीज हो रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है भाई। देखो मैं तो साफ सीधी बात कहूंगा कि जिसको इन्वेस्ट करना हो अपने risk पे करे। मैं कोई इसके बारे में आपको ये नहीं कह रहा कि यहाँ प्राइस बढ़ रहा है तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट करें, करना न करना 100% आपकी मर्जी है, जैसा आपको ठीक लगे। मैं केवल वो बता रहा हूं कि इसमें पंप क्यों आया है। और ये जो 58% पंप की बात कर रहा है ये सन Crypto एक्सचेंज पर है, बाकी और एक्सचेंजों पर इतना पंप नहीं है। तो भाई ये है एक छोटी सी अपडेट गाड़ी के बारे में, और ये थी वो अपडेट जो 2021 में एक तरह से चला गया है, लेकिन 2021 बहुत फायदे वाला भी था। ऐसे साल आगे भी आएंगे। 2022 को अब भूल जाइए, क्या हुआ नहीं हुआ खत्म कहानी, क्योंकि जो बीत गया उस पर क्या कहना। तो इसलिए 2021 को विदा करिए, 2023 का स्वागत कीजिए, कुछ ना कुछ अच्छा होगा, प्रॉफिट वाला साल होगा, यहां से हो सकता है कि अच्छे दिन की शुरुआत हो जाए। तो ये थी कुछ ऐसी अपडेट जो कहीं ना कहीं कहते हैं मोटिवेट करेंगी। और अगर आप मोटिवेट हो रहे हैं तो लाइक सब्सक्राइब ठोक दीजिए बगैर कहे सुने। फिर मिलते हैं, नमस्कार।